Hi everyone, welcome to Tathastu. I am Meenakshi और आज की डेट है सेवेंथ अगस्त, जो हिस्ट्री में किसी न किसी सिग्निफिकेंट इवेंट के लिए जो है हमारी इंपॉर्टेंट होती है। तो आज हम देखते हैं कि आज की डेट पर क्या हुआ था। तो today is birth anniversary of Abanindranath Tagore. He was born on seventh of August 1871। तो डेट आज की थी और ईयर था 1871। Now he was related to Rabindranath Tagore. Rabindranath Tagore के बारे में हम सब जानते हैं। So he was nephew of Rabindranath Tagore and one of the most prominent artist of Bengal School of Art. और उन्होंने एक बहुत ही आइकॉनिक पेंटिंग क्रिएट की थी which was known as Bharat Mata. ठीक है, तो ये एक बहुत ही फेमस और रिनाउंड painter थे। जब we know at this time Britisher were ruling India, तो जो सारे टेस्ट थे वो ब्रिटिश, ब्रिटिशर्स के जो थे इंडियन जो स्कूल ऑफ आर्ट था उससे डिफरेंट थे। तो जो आर्टिस्ट थे वो भी उसी तरीके की जो है पेंटिंग्स प्रोड्यूस करते थे। बट ये जो है, ये, ये जो है हमारे Abanindranath Tagore, he was more inclined toward Indian taste. ठीक है, इनको लगता था कि जो ब्रिटिशर्स जो वेस्टर्न आर्ट है it was more toward inclined towards materialism, और जो हमारी Indian art थी it was more inclined towards spirituality. That is why he focused on more on the Indian art. और उन्होंने सबसे पहले एक सोसाइटी क्रिएट की which was known as Indian Society of Oriental Art and later went on to establish the Bengal School of Art. और ये पूरा सपोर्ट करते थे जो इंडियन पेंटिंग्स थी उसमें स्वदेशी वैल्यू का, जो Indian art थी उसमें स्वदेशी वैल्यू जो है वापस से लाई जाए, उस पर इनका जो है पूरा फोकस रहता था। उनका आइडिया था टू मॉडर्नाइज जो हमारी मुगल और राजपूत पेंटिंग्स थी, जो उनमें से कुछ मिनिएचर पेंटिंग्स थी, उन सबको ये जो है मॉडर्नाइज करना चाहते थे, which ultimately gave rise to modern Indian paintings. और इनकी कुछ बहुत ही फेमस पेंटिंग है, जैसे कि अभी हमने बात की भारत माता, इनकी आइकॉनिक पेंटिंग है वो। Other is the passing of Shahjahan, my mother and journey's end. तो ये तीनों जो हैं इनकी बहुत फेमस पेंटिंग है। वर्क तो इनका बहुत सारा है, पर ये कुछ हैं जो एकदम ही जो है इनका आइकॉनिक वर्क है। अब चलते हैं हमारे आज के दूसरे इवेंट की तरफ। अभी अभी हमने Rabindranath Tagore की बात की थी। So today is death anniversary of Rabindranath Tagore. तो he died on seventh of August 1941, the year was 1941। तो उनके बारे में थोड़ी सी बात करते हैं। He was popularly known as gurudev, और वो पहले ऐसे जो हैं नॉन यूरोपियन थे जिन्हें nobel prize दिया गया था literature के लिए। कौन से ईयर में? 1913 में। और किस लिए दिया गया था? उन्होंने खुद के जो वर्क का ट्रांसलेशन किया था बंगाली में, गीतांजलि। बहुत ही जो है इनका ये पॉपुलर वर्क था। Thus he was also the first non white person जिन्होंने nobel prize जो है जीता था। अब जो हमारे India का नेशनल एंथम है और जो हमारे बांग्लादेश का नेशनल एंथम है अमर सोनार बंगला, ये भी जो है इन्होंने कंपोज किया था। अमर सोनार बंगला इन्होंने उस वक्त लिखा था जब स्वदेशी मूवमेंट हो रहा था, जब बंगाल को जो है दो हिस्सों में जो है बांटा गया था, उस वक्त इन्होंने ये जो सॉन्ग है उसको कंपोज किया था, जो बाद में बांग्लादेश ने अपना नेशनल एंथम बनाया। He was also knighted by the British government. Knighted यानी कि एक, एक स्पेशल जो है इनको ऑनर दिया गया था and he has the right to be called sir. तो ही was knighted by British government in 1915, but इन्होंने इसको जो है रिनाउंस कर दिया था after the atrocities of Jallianwala Bagh massacre. तो जब जलियांवाला बाग जो कांड हुआ था, ही later renounce this knighthood. Also he wrote his first poetry. He was very young जब इन्होंने अपनी पहली पोएट्री लिखी थी, he was only 8 years old. और इनकी जो पहली पोएम जो पब्लिश हुई थी it was at the age of 16। और इन्होंने अपना पेन नेम जो रखा था इट वाज भानु सिम्हा। ठीक है, पेन नेम होता है जब आप अपने किसी और नाम से जाने जाने जाते हैं, आपने कोई पोएम लिखी और आपने जो उसके लिए नेम यूज़ किया अपना, वो होता है आपका पेन नेम। तो इन्होंने अपना जो पेन नेम रखा था इट वाज भानु सिम्हा जब इनकी फर्स्ट पोएम पब्लिश हुई थी when he was only 16 years old. He was also known as Bard of Bengal and his notable work जैसे कि गीतांजलि, घरे बैरे, गोरा, मानसी, बालक, सोनार तोरी, ये सब इनके जो है बहुत ही जो है फेमस और आइकॉनिक वर्क है। और इसके अलावा ये जो एक बहुत ही फेमस सॉन्ग है हमारा एकला चालो रे, उसके लिए भी जाने जाते हैं। तो ये था हमारा gurudev Rabindranath Tagore के बारे में कुछ अच्छे से फैक्ट्स। आई होप आपको ये सब जो है इंटरेस्टिंग लगे हैं, और लगे हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much.